नमस्कार दोस्तों, आज के टॉपिक में हम बात करेंगे प्रोटेक्शन रिले की। रिले का उद्देश्य क्या है? किसी दोषपूर्ण अनुभाग को दोनों सिरों से शीघ्रता से अलग करना ताकि शेष सिस्टम संतोषजनक ढंग से काम कर सके। रिले की फंक्शनल रिक्वायरमेंट यानी कार्यात्मक आवश्यकताएँ। नंबर एक, विश्वसनीयता। चून की सुरक्षात्मक रिले की सबसे महत्वपूर्ण आवश्यकता विश्वसनीयता है। खराबी आने से पहले वे लंबे समय तक सर्किट की सुपरविजन यानी निगरानी करते हैं। जब फॉल्ट आता है तो रिले को तुरंत और सही ढंग से प्रतिक्रिया देनी चाहिए। नंबर दो, चयनात्मकता। रिले को उन स्थितियों के बीच भेदभाव चयन करने में सक्षम होना चाहिए कि किसके लिए त्वरित संचालन यानी इंस्टेंट ट्रिपिंग की आवश्यकता है और किसके लिए विलंबित संचालन की आवश्यकता है या समय संचालन मतलब टाइम डिले की आवश्यकता है। नंबर तीन, संवेदनशीलता। रिलेइंग उपकरण पर्याप्त रूप से संवेदनशील होना चाहिए ताकि यह वास्तविक परिस्थितियों में आवश्यकता पड़ने पर विश्वसनीय रूप से कार्य कर सके। स्पीड। रिले को आवश्यक गति से काम करना चाहिए क्योंकि रिले की धीमी गति से सर्किट में लगे उपकरण को नुकसान हो सकता है और तेज गति से फाल्स यानी अवांछित ऑपरेशन हो सकता है। इलेक्ट्रिकल से रिलेटेड ऐसी और वीडियो देखने के लिए हमारे इस YouTube channel electrical Guru ji को सब्सक्राइब करें।